नमस्कार साथियों, जय हिंद। आप सभी का हमारे अपने YouTube channel smart classes 2.0 में फिर से हार्दिक स्वागत है। साथियों, आज हम बात करने वाले हैं स्कूल लेक्चरर भर्ती 2018 की, जिसका एग्जाम 8 जनवरी 2020 में हुआ था। पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन जो एग्ज़ाम हुआ था वो 8 जनवरी 2020 को हुआ था और इसमें जो 30 साइकोलॉजी के क्वेश्चन आए थे उन सभी 30 क्वेश्चनों को आज हम हल करने वाले हैं। तो साथियों आइए शुरू करते हैं आज का पहला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नब्बे। नब्बे नंबर क्वेश्चन में पूछा है, शिक्षा मनोविज्ञान शिक्षा का विज्ञान है, यह परिभाषा किसके द्वारा दी गई थी? तो साथियों यह जो परिभाषा है वो ई ए पील के द्वारा दी गई। शिक्षा मनोविज्ञान शिक्षा का विज्ञान है, ये ई ए पील के द्वारा कहा गया। क्वेश्चन नंबर इक्यानवे है, अध्यापन कौशल की कुछ आवश्यक बातें नीचे दी गई है। तो साथियों इसका जो राइट ऑप्शन है इक्यानवे नंबर क्वेश्चन का, ये तीन नंबर को माना है B C D, B C D यानी अध्यापन कौशल की कुछ आवश्यक बातें बताई गई है। तो वो है सीखने वाले समूह को अभिप्रेरित करना, पाठ्य वस्तु को प्रभावी ढंग से प्रस्तुत करना, सर्वदर्शी सामग्री का समुचित प्रयोग, ये तीन बातें बताई गई है। क्वेश्चन नंबर बानवे है, जो छात्र कक्षा में बहुत प्रश्न पूछते हैं आप उनके साथ कैसा व्यवहार करेंगे? तो साथियों इसका राइट ऑप्शन होगा सराहना करेंगे। चार नंबर ऑप्शन है वो राइट माना गया है। क्वेश्चन नंबर तिरानवे है, कक्षा कक्ष में शिक्षण अधिगम की दृष्टि से शिक्षक को बालकों के विकास में किन पक्षों को ध्यान में रखना चाहिए? तो साथियों जिन पक्षों को ध्यान में रखना चाहिए वे पक्ष है मानसिक पक्ष। क्वेश्चन नंबर तिरानवे का राइट ऑप्शन दो नंबर मान लिया गया है। साथियों इसमें दो नंबर से तात्पर्य ये है कि ये कोट दिया हुआ इसमें बी सी और डी ये माना है, तो बी मानसिक को माना है, संवेगात्मक को माना है और सामाजिक, तीनों को ही माना है। क्वेश्चन नंबर चौरानवे है, सूची एक का सूची दो से मिलान कीजिए और दिए गए कूट से सही उत्तर का चुनाव कीजिए। तो एक तरफ तो सूची एक है और दूसरी तरफ सूची दो है। तो साथियों इसका मिलान करना है, तो इसमें जो सक्रिय अनुकूलन प्रतिमान है वो हो जाएगा बी एफ स्किनर के द्वारा प्रतिपादित, और इसमें जो जागरूक जागरूकता प्रशिक्षण प्रतिमान है ये डब्ल्यू एस फिटीज के द्वारा प्रतिपादित माना जाएगा। फिर सामूहिक अन्वेषण प्रतिमान है <clears throat> वो जॉन डीवी के द्वारा, और संज्ञानात्मक विकासात्मक प्रतिमान है वो जिन पियाजे के द्वारा। तो इस प्रकार से इसका राइट ऑप्शन है वो एक नंबर मान लिया गया है चौरानवे नंबर क्वेश्चन का। क्वेश्चन नंबर पिचानवे है, पिचानवे नंबर क्वेश्चन, अधिगमकर्ता के संज्ञानात्मक सॉरी अधिगमकर्ता के ज्ञानात्मक विकास हेतु प्रश्नोत्तर पद्धति का प्रयोग सर्वप्रथम किसके द्वारा किया गया था? तो साथियों प्रश्नोत्तरी का जो सर्वप्रथम प्रयोग किया गया था वो है सुकरात के द्वारा। क्वेश्चन नंबर छियानवे, यदि छात्र कक्षा में नहीं आए तो एक अध्यापक के रूप में आप क्या करेंगे? तो साथियों अध्यापक के रूप में क्या करेंगे ये क्वेश्चन पूछा है, तो इसका राइट ऑप्शन होगा कारणों को समझकर समस्या का निदान करेंगे। क्वेश्चन नंबर सत्तानवे है, नीचे कुछ अधिगम सिद्धांत दिए गए हैं, इनमें से कौन सा युग्म सही है? तो साथियों जो युग्म सही है वो बताना है, तो इसका राइट ऑप्शन है वो हो जाएगा एक नंबर, ए बी सी तीनों सही है। ज्ञात से अज्ञात की ओर, सामान्य से जटिल की ओर, स्थूल से सूक्ष्म की ओर, ये तीनों सही है। क्वेश्चन नंबर अठानवे, बालकों के व्यवहार परिवर्तन के लिए सर्वाधिक प्रभावी पद्धति है। तो साथियों जो सर्वाधिक प्रभावी पद्धति है वो है समुचित परामर्श, तीन नंबर ऑप्शन राइट माना गया है। क्वेश्चन नंबर निन्यानवे है, एक सफल शिक्षक के लिए सीखने के सिद्धांतों की जानकारी महत्वपूर्ण है क्योंकि यह शिक्षण को सरल एवं रोचक बनाने में उपयोगी है। क्वेश्चन नंबर सौ है, कक्षा शिक्षण में अध्यापक को अपना पाठ प्रारंभ करने से पूर्व निम्नांकित में से किस चरण को प्राथमिकता देना सर्वाधिक उपयुक्त होगा? तो साथियों जिसको सर्वाधिक सर्वाधिक प्राथमिकता देना होता है वह है पढ़ाए जाने वाले पाठ से संबंधित पूर्व ज्ञान या पर प्रश्न पूछना। सौ नंबर क्वेश्चन का राइट ऑप्शन दो नंबर को माना है। क्वेश्चन नंबर एक सौ एक है, पाठ के प्रारंभिक स्तर पर किस शिक्षण प्रविधि का सर्वप्रथम उपयोग किया जाता है? तो साथियों इसका राइट ऑप्शन है वो हो जाएगा मूल्यांकन करना। क्वेश्चन नंबर एक सौ दो है, निम्नांकित में से कक्षा में किस प्रविधि का प्रयोग अध्यापक को छात्रों द्वारा सर्वाधिक स्मरणीय बनाता है? तो साथियों इसका जो राइट ऑप्शन है एक सौ दो नंबर क्वेश्चन का ये हो जाएगा तीन नंबर ऑप्शन, विषय वस्तु को समझ समझाकर पढ़ाना। क्वेश्चन नंबर एक सौ तीन है, विद्यार्थियों में सहयोग की भावना का विकास आप कैसे करेंगे? तो साथियों विद्यार्थियों में जो सहयोग की भावना का विकास है वो सामूहिक कार्य देकर करेंगे, सामूहिक रूप से कार्य दे देंगे। क्वेश्चन नंबर एक सौ चार है, शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के निम्नांकित पदों को सही क्रम में रखें तथा नीचे दी गई कूटों में से सही उत्तर का चयन करें। तो साथियों इसका जो राइट ऑप्शन है एक सौ चार नंबर क्वेश्चन का ये तीन नंबर माना गया है, बी ए सी डी। पहले बी होगा नियोजन, फिर ए होगा संगठन, फिर सी होगा नेतृत्व और फिर डी होगा नियंत्रण। तो इसमें बताया है कि शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के निम्नांकित पदों को सही क्रम में रखना है। तो सही क्रम होगा नियोजन, संगठन, नेतृत्व और नियंत्रण। क्वेश्चन नंबर 105 देखते हैं साथियों। शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के दौरान छात्रों में अधिगम विकास हेतु अध्यापक को क्या करना चाहिए? तो साथियों इसका राइट ऑप्शन है वो दो नंबर है, शिक्षण को रोचक बनाना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 106, कक्षा कक्ष शिक्षण में आने वाली कठिनाइयों के समाधान हेतु आप निम्नांकित में से कौन सा कदम उठाएंगे? तो साथियों इसका राइट ऑप्शन तीन नंबर को माना है, समस्या का कारण जानना एवं शिक्षण कार्य में सुधार करना। क्वेश्चन नंबर 107, निम्नलिखित कथनों में से जो सही है उसे चुने। तो साथियों जो सही है उसका चुनाव करना है, तो वो है एक नंबर ऑप्शन अनुदेशात्मक तकनीकी शिक्षण कला है। अनुदेशन अनुदेशात्मक शिक्षण जो तकनीक है वो शिक्षण कला है। क्वेश्चन नंबर 108 है, सूची एक और दो का मिलान करना है और सही उत्तर का चुनाव करना है। तो 108वां जो क्वेश्चन है इसका राइट ऑप्शन है वो तीन नंबर को माना गया है। तीन नंबर में बताया है कि ए का ए, बी का C. Emily outline of psychology जो पुस्तक है वो रूसो की लिखी हुई पुस्तक है। और दूसरे में सी जो सॉरी एमिली पुस्तक है वो रूसो की है, आउटलाइन ऑफ साइकोलॉजी है वो विलियम मैकडूगल की है, जिसमें चौदह मूल प्रवृत्तियों का भी उल्लेख है। और इसमें आउटलाइन ऑफ साइकोलॉजी में चेतना को बहुत ही बुरा शब्द बताया है मैकडूगल ने। आगे है एम्पिरिसिज्म, एम्पिरिसिज्म है वो पुस्तक जॉन लॉक की है। फिर एजुकेशनल साइकोलॉजी है वो थार्नडाइक की पुस्तक है। क्वेश्चन नंबर नौ देखते हैं साथियों, 109 नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा घटक शिक्षण कौशल से संबंधित नहीं है? तो साथियों जो घटक शिक्षण कौशल से संबंधित नहीं है वो है निर्देशन एवं परामर्श। बात करें जो घटक शिक्षण कौशल से संबंधित है वो है उद्दीपक, उद्दीपन परिवर्तन, पुनर्बलन कौशल, श्यामपट्ट लेखन कौशल। क्वेश्चन नंबर 110, करके सीखना ही अर्थपूर्ण अधिगम है, यह कथन किसके द्वारा दिया गया? तो साथियों यह जॉन डीवी के द्वारा दिया गया कि करके सीखना ही अर्थपूर्ण अधिगम होता है। क्वेश्चन नंबर 111 है, निम्नलिखित में से कौन सा घटक संप्रेषण कौशल से संबंधित नहीं है? जो संप्रेषण कौशल से संबंधित घटक नहीं है वो है नियोजन। क्वेश्चन नंबर 111 में बात करें संप्रेषण कौशल से संबंधित जो घटक है वो है माध्यम, निरंतरता और उद्देश्य। क्वेश्चन नंबर 112 है, किशोर अधिगमकर्ता के लिए दी गई सूची एक का सूची दो से मिलान करते हुए नीचे दिए गए कूटों से सही उत्तर दीजिए। तो साथियों 112 नंबर क्वेश्चन इसका राइट ऑप्शन है, वो तीन नंबर मान लिया गया है, तीन नंबर। इसमें है ए का ए, बी का बी। <clears throat> तो परिपरीक्षा प्रशिक्षण प्रतिमान है वो रिचर्ड सचमैन के द्वारा दिया गया है। आगमनात्मक चिंतन प्रतिमान है वो हिल्दा टाबा का है। फिर तीन का डी संप्रति संप्राप्ति प्रतिमान है वो ब्रूनर का दिया गया है। और चौथे में सी सामाजिक अंतःक्रिया प्रतिमान है वो फ्लेंडर के द्वारा दिया गया है। तो इस प्रकार से जो क्वेश्चन हम पढ़ रहे हैं 112 नंबर, इसका राइट ऑप्शन तीन नंबर को मान लिया गया है। क्वेश्चन नंबर 113 है, अधिगमकर्ता के विकास के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही नहीं है? तो साथियों जो युग्म सही नहीं है 113 में वो है हिल्दा टाबा का निर्मितवादी सिद्धांत। तो साथियों जो सही है वो है सिगमंड फ्रायड मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत दिया था, जिन पियाजे ने संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत दिया था, लॉरेंस कोहलबर्ग ने नैतिक विकास का सिद्धांत दिया था। और जो ये निर्मितवादी सिद्धांत है साथियों, जहाँ तक मुझे ध्यान में है ये वाइगोत्स्की के द्वारा दिया गया सिद्धांत है। क्वेश्चन नंबर 114 है, अभिक्रमित अधिगम जहाँ प्रत्येक अधिगमकर्ता एक समान रास्ते का अनुसरण करता है उसे क्या कहा जाता है? तो साथियों उसे रेखीय अभिक्रम कहा जाता है। एक सौ चौदह का एक नंबर ऑप्शन है वो राइट माना गया है। क्वेश्चन नंबर 115 है, शिक्षण अधिगम में कौन सी प्रणाली का उपागम की पद्धति नहीं है? यानी शिक्षण अधिगम में कौन सी प्रणाली उपागम की पद्धति नहीं है? तो साथ ही जो प्रणाली उपागम की पद्धति नहीं है वो है प्रणाली अभियांत्रिकी। क्वेश्चन नंबर 116 है, सॉफ्टवेयर उपागम तकनीकी का एक प्रकार है जो है मूर्त व अमूर्त। सॉफ्टवेयर उपागम तकनीकी का एक प्रकार है जो है मूर्त भी है और अमूर्त भी है। क्वेश्चन नंबर 116 का राइट ऑप्शन तीन नंबर माना गया है। क्वेश्चन नंबर 117 है, निम्न में से कौन सी विद्युत मस्तिष्क के रूप में सर्वाधिक लोकप्रिय एवं ज्ञान को अद्यतन बनाने वाली सहायक सामग्री है? तो साथियों वो सामग्री कंप्यूटर है। क्वेश्चन नंबर 118 है, कंप्यूटर आधारित अनुदेशन व्यक्तिगत अनुदेशन है क्योंकि एक कंप्यूटर अधिगमकर्ता के प्रारंभिक व्यवहार के आधार पर अनुदेशनात्मक सामग्री का निर्णय लेता है। क्वेश्चन नंबर 119 है, निम्न सूची में से गलत युग्म का चयन कीजिए। तो साथियों जो गलत युग्म है वो तीन नंबर को माना है डेविड आसुबेल, जो अग्रिम संघटक प्रतिमान बताया है, ये गलत युग्म है। लेकिन जो सही युग्म है वह है ग्लेसर कंप्यूटर आधारित शिक्षण प्रतिमान दिया था, थेलन समूह अन्वेषण प्रतिमान दिया, कार्ल रोजर्स अनिर्देशित प्रतिमान दिया।
तो साथियों, इस प्रकार हमने ये तीस क्वेश्चन है, ये हमने कंप्लीट कर लिए हैं। ये जो एग्ज़ाम था ये पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का था। इसमें तीस क्वेश्चन साइकोलॉजी के आए थे, जिनको हमने आरपीएससी की जो मुख्य या मेन जो आंसर की है, जो एकदम सटीक है, उससे मिलान करते हुए सभी क्वेश्चनों को हमने हल कर लिया है। तो साथियों, आपको अगर हमारा यह वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और लाइक कीजिएगा। विजिट कर रहे हैं आप पहली बार अपने यूट्यूब चैनल पर तो आप अपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा और बेल आइकन प्रेस कीजिएगा। तो साथियों, मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।